Dear student, we have to discuss about the overlapping circles. हम बात कर रहे हैं 17 sustainable development गोल्स की। इसके अंदर जो यूएन वर्क है उसने जो अपनी अचीवमेंट है 17 sustainable development गोल्स की, appear to be successful considering all three pillars. हमारे जो तीनों पिलर्स थे उनकी अगर हम गुफ्तगू करते हैं तो उन तीनों पिलर्स की ओवरऑल जो परफॉर्मेंस थी वो तो सक्सेसफुल है। उस सक्सेसफुल के अंदर जो फोकस था कॉन्फ्रेंस का वो ये था कि डिस्कस करना था हमने एक ग्रीन इकोनॉमी को, उसके बाद in the context of the poverty reduction, institutional framework development, इन दो चीज़ों को इन्होंने फोकस किया। देखना ये था। अब देखें, एक ओवरऑल पिक्चर है और ओवरऑल पिक्चर के अंदर जो है ना पॉवर्टी रिडक्शन की बात जब करते हैं या गुर्बत मुकाओ की जब बात करते हैं, जब हम ओवरऑल पिक्चर देखते हैं तो ओवरऑल तो हमें सक्सेसफुल नज़र आती है, लेकिन जब हम उसको माइन्यूटली डिस्कस करते हैं और कंट्री वाइज डिस्कस करने की कोशिश करते हैं तो उससे हमें अंदाज़ा होता है कि कुछ कंट्रीज़ ने बहुत अच्छा अचीव किया और वहाँ पे जो पॉवर्टी लेवल था वो कम हुआ। कुछ लोगों पे या कुछ मुल्कों पे या कुछ जगहों पे, कुछ सूबों पे उसके असरात उतने बेहतर मुरतब नहीं हुए। तो इसका मतलब है हम अगर उसको डिस्कस करें इस पॉइंट ऑफ व्यू से, नंबर एक, ओवरऑल पिक्चर जो है हमारे पास वो पॉवर्टी रिडक्शन की और इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट की, तो उसके अंदर तो हमारे पास ये बात वाज़ेह हो गई कि ओवरऑल तो पूरी दुनिया ने गेन किया, लेकिन अगर हम इन तीन पिलर्स की रोशनी में देखें और हम इसको देखें इस पैरामीटर के अंदर कि उसके अंदर जो डेवलप कंट्रीज़ हैं और डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनमें सूरत हाल मुख्तलिफ नज़र आती है। अच्छा, इस सूरत हाल मुख्तलिफ के अंदर जहाँ पे गैप नज़र आता है वो गैप है हमारे पास इम्प्लीमेंटेशन का। देखिए, हम शुरू से ये बात कर रहे हैं, पॉलिसियां सेम है।
प्रोसीजर सेम है, टारगेट सेम है, तो एक फ़र्क कहाँ पे है? वो फ़र्क हमारे पास आता है इम्प्लीमेंटेशन में कि भाई एक फॉर एग्जांपल मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, हमने, मैं एग्जांपल दूंगा आपको एमडीजी से। हमने क्वालिटी एजुकेशन की बात की या एसडीजीज के अंदर हम बात करते हैं, हमने यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन की बात की। तमाम मुल्कों से कहा गया कि आपने अपने रिसोर्सेज में से इतनी अमाउंट जो है इकोनॉमिकल, ये आपने इस प्रोजेक्ट के लिए, टारगेट के लिए, यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन के टारगेट को अचीव करने के लिए रखना है। और एसडीजीज के अंदर हमने बात की कि हमने इतना पैसा, इतने फंड्स हमने रखने हैं क्वालिटी एजुकेशन के लिए, वो भी मुख्तस कर दिए गए। इसका मतलब ये हुआ पॉलिसी सेम है, प्रोसीजर सेम है कि जो ममालिक हैं वो बाउंड है उसको ऊपर रखने के लिए। प्रॉब्लम कहाँ है? इम्प्लीमेंटेशन पे। जिन ममालिक के अंदर, अब यहाँ पे भी ओवरलैपिंग सर्कल्स की जहाँ हम गुफ्तगू कर रहे हैं और हम देखते हैं कि जहाँ पे डेवलप और डेवलपिंग कंट्री के अगर हम कंपैरिजन कर रहे हैं तो यहाँ पे भी आप देखेंगे कि इसको अचीव करने के लिए डेवलप कंट्री जो है वो ज़्यादा सक्सेसफुल हुए बनिस्बत डेवलपिंग कंट्री के लिए। यही सूरत हाल हमारे पास इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट की है कि तमाम इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन करने के लिए पॉलिसियाँ सेम थी, प्रोसीजर सेम थे, इकोनॉमिकली उस कंट्री की टोटल वेल्थ में से जो पैसा मुख्तस किया गया वो सेम था, लेकिन उसके रिजल्ट्स जो हैं इन दोनों पैरामीटर्स के अंदर, इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट के अंदर जब बात करते हैं, इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट के अंदर भी, फ्रेमवर्क के अंदर भी हमारे रिजल्ट मुख्तलिफ आए। अब यहाँ पे वो गैप आइडेंटिफाई करने की ज़रूरत है जिससे हमें पता चले कि वो रिज़ल्ट हमारे डिफरेंट क्यों हैं, और ये जो हमारे पास ओवरलैपिंग सर्कल्स है यहाँ पे हम इनके डेवलपिंग और डेवलप के असरात को आइडेंटिफाई करते हैं।